Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम Vikash Nehra है एंड आज के वीडियो में आपसे बात करूंगा कि कैसे आप chatgpt का यूज़ करके PowerPoint के यहाँ पे आप slides वगैरह बना सकते हो एंड ये जो डिज़ाइन वगैरह है ये ऑटोमेटिक बन के आपके सामने आएंगी। तो इसका कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा कि क्या कैसे करना है। ये डेमो के लिए मैंने एक बन बनाया था, ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पे जैसे ये हो गया, साथ में इमेज भी आ गई एंड यहाँ पे इसने अलग अलग यहाँ पे रख दिए, तीन सेक्शन इसने ऑटोमेटिक बना दिए हैं, ठीक है। तो ये सारा कुछ मैं आपको करके दिखाऊंगा। एंड जो मैंने अभी ये जो डेमो के लिए आपको दिखाई थी आ, उसका जो कंटेंट भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या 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 था। तो ये सारा कुछ कंटेंट था जो कि ChatGPT ने मेरे को ऑटोमेटिक बना के दे दिया। तो ये करते कैसे हैं यही इस वीडियो में अपन जानेंगे। तो सबसे पहले क्या करता हूँ मैं यहाँ पे न्यू चैट यहाँ पे कर लेता हूँ ओपन। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my YouTube channel. तो यहाँ पे न्यू चैट ओपन करने के बाद यहाँ पे ये आपको है ना, ये एक प्रॉम्प्ट है, ये आपको जस्ट यहाँ से करनी है कॉपी एंड यहाँ पे पेस्ट करके सेंड पे यहाँ पे क्लिक कर दो। इस प्रॉम्प्ट में ये है कि आ, ये ना PowerPoint के हिसाब से ये रिएक्ट करेगा। एंड अभी अपन जो भी यहाँ पे topic देंगे, अभी ये topic पूछ रहा है कि किस topic पर आपको ये लिखवानी है, ठीक है। तो आप कोई भी topic दे सकते हो जो भी आपकी आपको उससे रिलेटेड बनानी है। तो मैं ये क्या करता हूँ, डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, तो मैं एक डिजिटल मार्केटिंग इनको एक topic दे देता हूँ, ठीक है। तो अभी क्या होगा कि ये डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड है ना topic बनाना स्टार्ट कर देंगे कि स्लाइड वन में ये हो, स्लाइड टू में ये हो, स्लाइड थ्री में ये एंड स्लाइड फोर में ये, स्लाइड फाइव में ये हो, ठीक है। तो ये ऐसे स्लाइड में मतलब हर स्लाइड में ये आप यहाँ पे है ना स्लाइड की वो काउंटिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हो। मैंने यहाँ पे छः से दस रखी है, जो इस जो ये प्रॉम्प्ट है ना इसके अंदर यहाँ पे छः से दस दस से इसको आप कम ज़्यादा भी कर सकते हो। आ, ये प्रॉम्प्ट डालने के बाद क्या ये आपसे पूछ ही लेगा कि कौन से topic पे आपको लिखवाना है, तो उससे रिलेटेड ये क्या थोड़े से उसमें स्ट्रक्चर में सारी चीज़ें आपको लिख के देगा। ओके जी, इसने देखो यहाँ पे लिख दिए हैं। अभी मैं क्या करता हूँ, या तो आप इसी को ही जस्ट कॉपी करके आप वर्ड में डाल सकते हो। तो ये ऐसे अगर आप डालोगे तो वो इसकी जो डिज़ाइन वगैरह है वो सही सही नहीं होगी। तो मैं क्या करता हूँ, ये जो इसने लिख के दिया ना इसको आप कन्वर्ट करा लो एच टी एम एल में। ओके, तो मैं यहाँ पे इसको अलग लिख देता हूँ, ये इसने कंप्लीट कर दिया, तो convert this to H T M L, ठीक है। तो ये अभी ये जो कुछ भी इस, इसने लिखा ना ये सारा कुछ ये एच टी एम एल कोड में भी इसको लिख देगा।
ओके जी, तो इसको लिखने देते हैं ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे देखो इसने स्लाइड दस तक पूरा कोड लिख दिया है। यहाँ पे स्लाइड थी ग्यारह, तो आप यहाँ पे क्योंकि इतना बड़ा को, कोड है तो ये लिख नहीं पाता है, तो आप जस्ट यहाँ पे लिख दो कंप्लीट रिमेनिंग वर्क। तो ये जो बाकी का कोड है वो भी यहाँ पे डाल देगा, ठीक है। एंड ये हो गया अपना कंप्लीट वर्क। तो उसके बाद क्या करते हैं अपन, आ, आ, आपको क्या करना होगा, जस्ट कॉपी कोड पे क्लिक करना है। एंड मैं यहाँ पे एक नोटपैड यहाँ पे बना लेता हूँ एंड ये पेस्ट कर दिया। एंड फिर जो रिमेनिंग वाला है ये भी मैं यहाँ से करता हूँ कॉपी एंड यहाँ पे मैंने इसको कर दिया पेस्ट, ठीक है जी। उसके बाद आपको क्या करना है, सेव एज इस पे क्लिक करना है एंड डेस्कटॉप पर मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ इसको। इसको मैं करता हूँ विकास नाम से। एंड उसके बाद आपको क्या करना है, डॉट एच टी एम यहाँ पे ना, यहाँ पे भी आप कर लेना या फिर यहाँ पे ऑल फाइल्स करके Vikas dot H T M L यहाँ पे आप कर देना। तो ये क्या एच टी एम एल में सेव हो जाएगा। तो अपन यहाँ पे डेस्कटॉप पे जाके भी दे दे देख लेते हैं। ये देखो विकास नाम से डॉट एच टी एम एल में ये से सेव हुआ है। ओके, उसके बाद क्या करना है, आपको वर्ड ओपन करना है। ये ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, ब्लैंक में इसको करता हूँ ओपन एंड यहाँ पे ओपन पे क्लिक करता हूँ, ब्राउज करता हूँ एंड फिर यहाँ पे डेस्कटॉप में आके जो Vikas dot H T M L इसको करता हूँ सेलेक्ट। तो ये सारी जो डिज़ाइन वगैरह है ना ये एक्यूरेट यहाँ पे आ चुकी है। तो अभी क्या क्या करना है कि ये मतलब पहले तो था अपना डॉट एच टी एम एल में, इसको अपन डॉक्यूमेंट में अभी सेव करते हैं। डो डोस का जो फॉर्मेट होता है ना, तो सेव एज पे मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, डेस्कटॉप पे ही ये ना word document dot D O C X इसमें मैं सेव से सेव करता हूँ एंड सेव पे मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। फिर इसको मैं क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। तो अपनी फाइल ये देखो विकास डॉट डोस यहाँ पे आ गई है। उसके बाद आपको क्या करना है, वन ड्राइव आपका ओप, आप ओपन कर लें वन ड्राइव। ओके, उसके बाद यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करें, फाइल पे आप क्लिक कर दें एंड डेस्कटॉप पे चले जाएं एंड जो यहाँ पे बना होता है ना विकास डॉट, इसको आप यहाँ पे अपलोड कर दें, ठीक है। तो अपलोड यहाँ पे फाइल हो हो चुकी है। यहाँ पे देखो ये आज आ चुकी है, इस पे आपको क्लिक करना है जस्ट एंड ये जो पुरानी वाली है मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ। तो यहाँ पे जैसे ही ये यहाँ पे हो जाएगी उसके बाद आपको क्या करना है, फाइल में यहाँ पे क्लिक करना है, एक्सपोर्ट पे आपको क्लिक करना है and export to power M T F presentation इस पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे कुछ टेम्पलेट्स आपको दिखाई देंगे, तो कोई भी आप एक टेम्पलेट सेलेक्ट कर लें या सी मोर थीम पे आप क्लिक कर दें तो और भी यहाँ पे आपको दिखा दिख जाएंगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ये वाली करता हूँ सेलेक्ट एंड एक्सपोर्ट पे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ।
ठीक है जी, तो ये अभी डिज़ाइन वगैरह उसमें ऐड कर रहा है, ये इसने कर दिया ऐड। उसके बाद मैं यहाँ पे ओपन इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो भी अपन ने कंटेंट दिया था ना उसका ये क्या करेगा, अपने को डिज़ाइन करके दे देगा सारा कुछ। तो ये Vikas dot P P T X इसने ये क्रिएट कर कर दिया है। एंड ये देखो अभी जो डिज़ाइन वगैरह इसने यहाँ पे क्रिएट कर दिया है, इसने देखो उस हिसाब से ही यहाँ पे ये आइकन वगैरह भी यहाँ पे कर लिए इसने। ओके, एंड उसके बाद यहाँ पे इसने जैसे ये चार पांच टॉपिक थे तो उसको भी यहाँ पे अलग अलग करके इसने दिखा दिया है। उसके बाद सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन एंड ये सा, सारा कुछ इसने देख लिया। फिर आप अगर आपको सही नहीं लगे तो कुछ वगैरह आप यहाँ पे एडिट भी कर, कर सकते हो। सोशल मीडिया मा, मा, मार्केटिंग के ये चार जो मतलब थे ये भी इसने यहाँ पे अलग अलग दिखाए। ईमेल मार्केटिंग के भी ये मतलब इसने डिज़ाइनदार यहाँ पे पावर एम टी ए या PowerPoint यहाँ पे आपको डिज़ाइन करके दे दिया है। देखो यहाँ पे देखो एंड लास्ट में ये ये हो गया। ठीक है, ये आप डाउनलोड यहाँ पे से भी कर सकते हो। जस्ट इसको मैं रिलोड करूँगा तो आप यहाँ पे भी एक बन जाएगा। यहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर, कर, कर सकते हो या फिर यहाँ से भी आप ओपन विथ डेस्कटॉप कर सकते हो। ठीक है, शेयर कर सकते हो। तो ये सारा कुछ था कि कैसे आप chatgpt का किसी भी टॉपिक पर आप आप, आप लिखवा सकते हो। तो ये आपको मतलब स्कूल वर्क में, ऑफिस वर्क में बहुत काम आने वाली चीज़ है। आ, इससे आपको मतलब आपका टाइम इसमें ज़ाया नहीं होगा। जस्ट आपको यहाँ पे टॉपिक देना है, कौन से टॉपिक पे आपको लिखवाना है, तो ये उसी स्ट्रक्चर में आपको लिख के दे देगा। फिर आपको जस्ट ये सारी चीज़ें आपको करनी है। अगर आपको और भी डिज़ाइन करनी है तो यहाँ पे आप इसमें ना वर्ड में आप अपने हिसाब से थोड़े बहुत गैप वगैरह डाल के भी कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही था। और अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my YouTube channel. ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं यूट्यूब पर डालता रहता हूँ। Please subscribe my YouTube channel और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।